वैशाख पूर्णिमा कब है? वैशाख पूर्णिमा पर इन उपायों को करने से होगी धन की प्राप्ति। इस साल 2024 में वैशाख माह की पूर्णिमा 23 मई 2024 गुरुवार के दिन पड़ेगी। लेकिन पूर्णिमा तिथि 22 मई बुधवार से लग जाएगी। पंचांग के अनुसार वैशाख पूर्णिमा 22 मई को शाम शून्य छह बजकर सैंतालीस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन यानी 23 मई को शाम शून्य सात बजकर सत्ताईस मिनट पर समाप्त होगी। उद्या तिथि होने के कारण 23 मई को वैशाख पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा। वैशाख पूर्णिमा को शास्त्रों में बहुत ही खास माना गया है। मान्यता है कि इस दिन स्नान और दान के साथ पूजा पाठ का विशेष महत्व है। पूर्णिमा की तिथि को माँ लक्ष्मी और चंद्र देवता को प्रसन्न करने के लिए सबसे शुभ मानी जाती है। इस दिन धन वृद्धि के उपाय बहुत ही फलित होते हैं। वैशाख मास की पूर्णिमा साल की कुछ उन विशेष पूर्णिमा तिथियों में से एक है, जिन पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर धन वर्षा करती हैं। वैशाख पूर्णिमा के शुभ अवसर पर माँ लक्ष्मी बेहद प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं और इस दिन भक्तों को माँ लक्ष्मी की कृपा का लाभ प्राप्त होता है। शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा से जुड़े कुछ उपाय करने से उनकी कृपा शीघ्र ही प्राप्त होती है और आपके घर में सुख, शांति व समृद्धि स्थापित होती है। तो आइए जानते हैं वैशाख पूर्णिमा के लिए माँ लक्ष्मी की पूजा के कुछ सरल उपाय। नंबर एक, पीली कौड़ियों का उपाय। वैशाख पूर्णिमा का दिन माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करें। इस पूजा में 11 पीली कौड़ियां मां लक्ष्मी को अर्पित करें। अगर आपके पास पीली कौड़ी नहीं है तो सफेद कौड़ियों में भी हल्दी लगाकर उनका प्रयोग कर सकते हैं। इन कौड़ियों को मां लक्ष्मी को अर्पित करें और उसके बाद अगले दिन इन कौड़ियों को अपनी तिजोरी में लाल कपड़े में बांधकर रख लें। ऐसा करने से आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं होती। नंबर दो, खीर से करें मां लक्ष्मी को प्रसन्न। मां लक्ष्मी को दूध, मखाने और केसर की बनी खीर सबसे प्रिय होती है। वैशाख पूर्णिमा के दिन स्नान के बाद स्वच्छता के साथ दूध, मखाने और केसर की खीर बनाएं और इसे रात में सोने से पहले मां लक्ष्मी को अर्पित करें। अगले दिन स्नान करने के बाद स्वयं इस खीर को प्रसाद के रूप में खाएं और परिवार के बाकी लोगों को भी प्रसाद के रूप में खिलाएं।
नंबर तीन, व्यापार में तरक्की के लिए उपाय। अगर आपका बिजनेस सही नहीं चल रहा है और आपको काफी मेहनत के बाद भी व्यापार में सफलता नहीं मिल पा रही है तो वैशाख पूर्णिमा पर इस उपाय को आजमा कर देखिए। अपनी दुकान या फिर जहां पर आपका बिजनेस स्थापित है वहां के पूजा स्थल में मां लक्ष्मी की प्रतिमा के पास गोमती चक्र पूर्ण विधान के साथ स्थापित करें। उसके बाद वहां लाल आसन पर बैठकर कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। पूजा के अगले दिन इस गोमती चक्र को घर में या फिर अपनी दुकान में धन के साथ रख दें। ऐसा करने से आपका काम धंधा फिर से पटरी पर आ जाएगा और संपन्नता बढ़ेगी। नंबर चार, मुख्य द्वार पर करें हल्दी का उपाय। वैशाख पूर्णिमा के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और सबसे पहले तांबे के लोटे में जल लेकर उसमें हल्दी डालकर मुख्य द्वार के दोनों ओर यह जल छिड़के। इसके साथ ही वैशाख पूर्णिमा के दिन लक्ष्मी माता के मंदिर में झाड़ू का दान जरूर करना चाहिए। इससे धन संपदा बढ़ती है और मां लक्ष्मी आपके घर में वास करती हैं। नंबर पाँच, पीपल के पेड़ की पूजा। वैशाख पूर्णिमा पर ही भगवान विष्णु के नौवें अवतार गौतम बुद्ध का प्राकट्य हुआ था और उन्हें वैशाख पूर्णिमा के दिन ही बोधि वृक्ष यानी के पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसलिए इस दिन पीपल के पेड़ की पूजा का विशेष महत्व माना गया है। सुबह स्नान करके पीपल के पेड़ पर सर, सरसों के तेल का दीपक जलाएं और दूध मिश्रित जल भी चढ़ाएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।